नमस्कार, मैं हूं dineshpathak और भारत सरकार ने फार्मा उद्योग की तरक्की के लिए इस बार बजट में भारी भरकम रकम की व्यवस्था की है। दुनिया भर से दवाई की आपूर्ति बढ़ाने के आदेश लगातार मिल रहे हैं। अमेरिका, यूरोप और रूस सहित अनेक देशों में दवाइयों की आपूर्ति में कमी के बीच दवा के लिए दुनिया की निगाहें अब भारत की ओर डटी हैं। ऐसे में भारत दुनिया की नई फार्मेसी और वैक्सीन हब के रूप में उभरता हुआ दिख रहा है। इस समय भारत दवा उत्पादन के मामले में विश्व में तीसरे स्थान पर है। वैश्विक मंदी के बीच भी वित्त वर्ष 22-23 में भारत से दवा का निर्यात 27 अरब डॉलर के रिकॉर्ड स्तर को छू सकता है। भारत से दवाओं का निर्यात न केवल गरीब और विकासशील देशों को बल्कि अमेरिका व यूरोप सहित विभिन्न विकसित देशों में भी किया जा रहा है। इस वर्ष अनेक कारणों से दवाओं की वैश्विक आपूर्ति प्रभावित रही, लेकिन भारत ने दवाओं का निर्यात लगातार जारी रखा। इससे हमारे दवा उद्योग पर दुनिया का भरोसा बढ़ा है और अप्रैल 22 से सितंबर 22 तक देश के फार्मास्यूटिकल और चिकित्सा उपकरणों के क्षेत्र में एफडीआई प्रवाह 8000 करोड़ रुपए से ज्यादा का रहा है। चूंकि भारत में दवाई उत्पादन की लागत अमेरिका और पश्चिमी देशों की तुलना में बहुत कम है, इसलिए भारत घरेलू और वैश्विक बाजारों के लिए उच्च गुणवत्ता और कम लागत वाली दवाओं के निर्माण में प्रभावी भूमिका निभा रहा है। दुनिया की करीब 70% जेनरिक दवाओं की मैन्युफैक्चरिंग भारत में हो रही है। जेनरिक दवाओं के मामले में अफ्रीका की कुल मांग का 50%, अमेरिका की मांग का 40% तथा ब्रिटेन की कुल दवा मांग का 25% हिस्सा भारत से जा रहा है। दुनिया की 60% वैक्सीन का भी उत्पादन भारत में हो रहा है। विश्व स्वास्थ्य संगठन की अनिवार्य टीकाकरण योजनाओं के लिए 70% टीकों की आपूर्ति भारतीय कंपनियां कर रही हैं। कोरोना में दुनिया के 150 से अधिक देशों को भारत में जरूरी दवाइयां मुहैया कराई हैं। कोरोना काल में फार्मा सेक्टर की कई वस्तुओं का भारत बड़ा उत्पादक और निर्यातक बना। भारत दुनिया में सर्जिकल मास्क, मेडिकल गॉगल्स और पीपीई किट का बड़े पैमाने पर निर्यात कर रहा है। भारत हेपेटाइटिस बी से लेकर एचआईवी व कैंसर जैसी घातक बीमारियों के लिए भी काफी सस्ती दवाएं बना रहा है। केंद्र सरकार ने दवाई उत्पादन में आत्मनिर्भरता लाने, अधिक कीमतों वाली दवाइयों के स्थानीय निर्माण को प्रोत्साहन देने और चीन से आयात होने वाले दवाइयों के कच्चे माल के भारत में ही उत्पादन हेतु ढाई वर्ष पहले प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव स्कीम शुरू की थी, जिसे बड़ी सफलता मिली है। देश में इस स्कीम के कारण फार्मा उत्पादों के आयात में भारी कमी आई है, लेकिन फार्मा सेक्टर में जो चमकीली संभावनाएं निर्मित हुई हैं उन्हें बरकरार रखने के लिए इस स्कीम को दवाई उत्पादन में बढ़ाने पर और अधिक ध्यान केंद्रित करना होगा। कच्चे माल की उपलब्धता में सुधार के लिए देश के विभिन्न राज्यों में फार्मा सेक्टर से संबंधित कच्चे माल की इकाइयों तथा इंक्यूबेटर सेंटर्स की स्थापना के लिए सरकार को समर्थन बढ़ाना होगा। फार्मा सेक्टर से संबंधित बुनियादी ढांचे को मजबूत करना होगा। निवेश के लिए इंटरनेशनल पार्टनर्स तलाशने होंगे। वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला को मजबूत बनाने के बारे में रणनीति बनानी होगी। सब कुछ प्लान के मुताबिक चलता रहा तो देश का फार्मा सेक्टर जो वर्तमान में 50 अरब डॉलर से अधिक मूल्य का है, यह 2030 तक करीब 130 अरब डॉलर और 2047 तक करीब 450 अरब डॉलर की ऊंचाई पर दिखाई देगा, ऐसा भरोसा किया जा सकता है। नमस्कार।